हेलो हेलो, जय हिंद सभी को, स्वागत है आपका toptak पर, जहां हम आपको toptak पढ़ाएंगे, toptak पहुंचाएंगे। तो गाइज आपकी RRB ग्रुप डी आपकी शिफ्ट वाइज क्वेश्चंस लेकर आई हूँ। जल्दी से फटाफट से आ जाओ, जल्दी से फटाफट से आओ। गुड इवनिंग सभी को, गुड इवनिंग, गुड इवनिंग। तो जल्दी से आ जाओ। क्वेश्चन नंबर वन है आपका, रक्त में शर्करा के स्तर में वृद्धि का पता लगाया जाता है किससे? जल्दी से बताओ, कैसे पता चलता है आपका कि आपके जो आपका ब्लड है उसमें शुगर की मात्रा बढ़ गई है, तो कौन सा आपका जो अंग है वो बताता है? जल्दी से बताओ। Rise in sugar level is in blood is detected by the option number A है आपका लिवर यानी कि यकृत, ऑप्शन नंबर बी है आपका गाल ब्लैडर यानी कि आपका पित्ताशय, ऑप्शन नंबर सी है आपका किडनी गुर्दा, ऑप्शन नंबर डी है आपका अग्नाशय यानी कि पैनक्रियास। तो क्या आंसर होगा जल्दी से फटाफट से बताओ भाई। बहुत सारे बच्चों का आंसर गलत आ रहा है, यहीं पर ही एक नंबर खल्लास है आपका। तो option number D is right भाई, option number D is right, pancreas. आई एक सेकेंड, तो ऑप्शन नंबर डी वाले सही हैं और ए वाले सरासर गलत है भाई। तो पैनक्रियाज ही आपका राइट आंसर है। पैनक्रियाज जिसे हम क्या बोलते हैं, अग्नाशय कहते हैं। क्या बोलते हैं? अग्नाशय बोलते हैं जिसे हम। तो ये जो अग्नाशय है, अग्नाशय का कौन सा वाला जो पार्ट है आपका, एक सेल होता है, उसके अंदर कौन सा सेल होता है? बीटा सेल होता है। तो बीटा सेल में से क्या चीज रिलीज होती है, कौन सा हार्मोन रिलीज होता है? तो आपका होता है बच्चे, आपका कौन सा हार्मोन रिलीज होता है? इंसुलिन होता है। इंसुलिन यहाँ से सिक्रीट करता है, जो कि क्या करवाता है, आपका ब्लड का जो शुगर लेवल है, ठीक है, अगर बढ़ जाता है तो ये इंसुलिन क्या काम करेगा, तुरंत जाएगा वहां पर जाके ब्लड शुगर लेवल को क्या करेगा, कम करेगा। या हम बोल सकते हैं जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज को क्या करवाएगा, तोड़ने का काम करेगा, ठीक है। तो पैनक्रियाज में जो बीटा सेल्स होते हैं, बीटा सेल्स से क्या सिक्रीट होता है आपका, इंसुलिन सिक्रीट होता है, जो कि आपकी, आपकी शुगर लेवल को क्या करता है, डिटेक्ट करता है, ठीक है। जैसे कि ये मैंने एग्जांपल दिखाया आपको, ये आपका क्या है, पेनक्रियाज है। क्या है ये आपका, अग्नाशय है। अग्नाशय में क्या होता है, अग्नाशय यानी कि पेनक्रियाज, इसके अंदर आपके बीटा सेल्स, अल्फा सेल्स और गामा सेल्स होते हैं। तो जो बीटा सेल है वो वहां से क्या रिलीज होता है आपका, इंसुलिन रिलीज होता है। कौन सा आपका इंसुलिन हार्मोन रिलीज होता है। जो इंसुलिन हार्मोन है आपका वो क्या करवाता है आपका ग्लूकोज। अच्छा, हम जो खाना खाते हैं किस फॉर्म में खाते हैं हम खाना, खाना हम खाते हैं कार्बोहाइड्रेट की फॉर्म में।
जो आपकी कार्बोहाइड्रेट है वो किसमें ब्रेकडाउन होता है, खाने का ब्रेकडाउन होगा ग्लूकोज में। तो ग्लूकोज क्या है आपकी, शुगर है, शुगर, ठीक है। शुगर आपकी अगर बढ़ गई आपकी बॉडी में, आपके जो ब्लड है, ब्लड के अंदर शुगर जब बढ़ जाती है तो आपकी बॉडी से, आपके पेनक्रियास से, बीटा सेल से कौन सा हार्मोन आता है, आपका इंसुलिन हार्मोन आता है, जो कि क्या करवाता है भाई, रोज होती है क्लास, तो क्या करवाता है वो आपके डाय, आपके जो ब्लड शुगर लेवल है उसको डिक्रीज करता है, ठीक है। क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। लेकिन अगर हमारी बॉडी का ग्लूकोज लेवल डिक्रीज हो जाए तो कौन सा हार्मोन आकर उसको ठीक करेगा, जल्दी से बताओ, ठीक है। अगर ब्लड ग्लूकोज का लेवल कम हो जाए तो कौन सा वाला आपका हार्मोन जो है वो क्या करेगा, वो आपके ब्लड ग्लूकोज लेवल को ठीक करेगा। तो ऑप्शन आपका होगा ग्लूकागन। ग्लूकागन हार्मोन कहाँ से निकलता है, आपके पेनक्रियाज से ही निकलता है। जो ग्लूकागन हार्मोन है वो क्या करेगा, अगर कम हो जाती है तो शुगर लेवल को वो बढ़ा देगा। वो लीवर में जाके क्या करेगा, जो अल्फा सेल्स होते हैं ग्लूकागन, लीवर में जाके ग्लाइकोजन को ग्लूकोज में कन्वर्ट करेगा। किस में कन्वर्ट करेगा, ग्लूकोज में कन्वर्ट करेगा। जो हमारा ग्लूकोज होता है वो आपके लीवर के अंदर किस फॉर्म में स्टोर होता है, ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर होता है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम क्वेश्चन देखते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका, मानव में अपरा ऊतक यानी कि द्वारा निम्नलिखित में से कौन सा कार्य किया जाता है? तो जल्दी से बताओ, which of the following is work done by placenta tissue. जो प्लेसेंटा होती है, जो आपकी गर्भनाल होती है, ठीक है, हिंदी बोल रही हूँ, जो गर्भनाल होती है, गर्भ गर्भनाल वाला जो टिश्यू होता है, ठीक है, ह्यूमन के अंदर उसका क्या कार्य होता है, जल्दी से बताओ। जो गर्भनाल वाला टिश्यू है उसका क्या कार्य होता है? तो आपका ऑप्शन नंबर ए है भ्रूण का सहयोग, support the embryo. Option number B है आपका भ्रूण से अपष्टि, अपशिष्ट पदार्थ निकालना और भ्रूण का पोषण प्रदान करना, remove waste matter from the embryo and provide nutrition to the embryo. Option number C है आपका भ्रूण को पोषण प्रदान करना, provide nutrition to the embryo. Option number D है आपका भ्रूण से अपशिष्ट पदार्थ निकालना यानी कि remove waste matter from the embryo. तो क्या कार्य है इसका, जल्दी से बताओ। वेरी गुड, तो ऑप्शन नंबर डी वाले गलत है भाई, तो ऑप्शन नंबर बी वाले एकदम सही है, सरासर सही है भाई। तो आपका जो प्लेसेंटा होता है, गर्भनाल जो होती है, गर्भनाल क्या होती है, जब छोटा बेबी जो पेट में होता है आपके, जब प्रेगनेंसी के टाइम पे जो आपका भ्रूण होता है वो किससे अटैच होता है, आपकी मम्मी के वॉम्ब के अंदर किससे अटैच होता है, गर्भनाल से अटैच होता है, जिसे हम क्या बोलते हैं, प्लेसेंटा बोलते हैं। तो जो गर्भनाल से अटैच होता है, वो जो गर्भनाल है वो ही क्या करती है, आप बच्चे का छोटे जो भ्रूण है उसका क्या करती है, लालन पोषण करती है, उसको न्यूट्रिशन प्रोवाइड करती है।
और जो छोटा बेबी आ, मतलब जो भी वेस्ट प्रोडक्ट निकालता है, मतलब जो लालन पोषण तो हो रहा है, जो वेस्ट प्रोडक्ट निकालता है वो भी आपका जो गर्भनाल है उसके थ्रू वापस आ जाता है, ठीक है। जो भ्रूण है अपशिष्ट पदार्थ को भी निकालने का काम करता है। तो ऑप्शन नंबर बी वाले एकदम सही है, रिमूव करता है वेस्ट मैटर एम्ब्रायो का, बच्चे का, और प्रोवाइड करता है उसको न्यूट्रिशन, यानी कि उसको पोषण देता है, ठीक है। ये है आपका, ये है आपकी गर्भनाल, ठीक है। ये है आपकी प्लेसेंटा जो कि मम्मी के वूम से जुड़ा हुआ है बच्चा, प्लेसेंटा के, इसको हम क्या बोलते हैं, गर्भनाल कहते हैं, गर्भनाल, ठीक है, गर्भनाल या हम बोल सकते हैं इसे प्लेसेंटा, प्लेसेंटा बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा ऊतक पौधे को कठोर और कठोर बनाता है? तो जल्दी से बताओ कौन सा जो ऊतक है, जो टिश्यू है, वो आपके, आपके प्लांट को यानी कि पौधे को हार्ड बनाता है और स्टिफ बनाता है, हार्ड बनाता है और कठोर बनाता है और बहुत ही ज्यादा कठोर बनाता है। तो कौन सा है भाई? ऑप्शन नंबर ए है आपका पैरेन्काइमा, ठीक है। क्या है ऑप्शन नंबर ए? पैरेन्काइमा, जिसे हम क्या बोलते हैं, मृदुतक भी बोलते हैं इसे हम हिंदी में, मृदुतक, मृदुतक बोलते हैं इसे हिंदी में, ठीक है। स्क्लेरेन्काइमा, और ऑप्शन नंबर बी है स्क्लेरेन्काइमा, ऑप्शन नंबर सी है आपका कोलेनकाइमा, ऑप्शन नंबर डी है आपका जाइलम। कोलेनकाइमा को हम स्थूल आ, क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं स्थूल, एक सेकेंड, स्थूल कोणोतक, स्थूल कोणोतक, स्थूल कोणोतक बोलते हैं इसे हिंदी में। और स्क्लेरेन्काइमा को हम बोलते हैं दृढ़ोतक, दृढ़ोतक, क्या बोलते हैं इसे हम, दृढ़ोतक बोलते हैं हिंदी में, ठीक है। स्क्लेरेन्काइमा को हम क्या बोलते हैं, दृढ़ोतक बोलते हैं। तो क्या आंसर होगा? तो आपका कौन से वाला भाग जो है प्लांट का, कौन से वाला जो आपका टिश्यू है वो क्या कराएगा, जो ऊतक है वो आपका हार्ड बनाएगा या स्टिफ बनाएगा। तो वेरी गुड, बहुत से बच्चों का आंसर सही आ गया है आपका, आपका ऑप्शन नंबर बी सही है भाई, स्क्लेरेन्काइमा यानी कि दृढ़ोतक। दृढ़ोतक क्या होता है? जो आपका दृढ़ोतक होता है इसमें क्या होता है, जो दृढ़ोतक होता है इसमें क्या होता है, ये आपके जो आपका जो प्लांट है उसको क्या करता है, उसको कठोर बनाता है। जो ऊपर वाली, जो बाहर वाली छाल होती है ना, जो सबसे हार्ड वाली सरफेस होती है, वो बनाता है ये, ठीक है। और ये क्या प्रोवाइड करता है, बहुत ही रिजिड बनाता है, बहुत ही कठोर बनाता है, ताकि पेड़ अच्छे से खड़ा हो सके आपका, ठीक है, स्टैंड कर सके, सपोर्ट हो सके। और जो आपकी दृढ़ोतक होती है, स्क्लेरेन्काइमा जो होती है, उसके अंदर क्या होता है, अनियमित जमाव हो जाता है किसका, लिग्निन का। लिग्निन क्या होती है आपकी, लिग्निफाइड थिक वॉल होती है, जैसे मैंने अभी बताया, इसके अंदर लिग्निन की मात्रा बहुत ही ज्यादा होती है, लिग्निन नाम का एक क्या है आपका लिग्निन जो है बहुत ही ज़्यादा इसके अंदर प्रेजेंट रहता है और जिसकी वजह से ये क्या होता है, बहुत ही ज़्यादा कठोर हो जाता है, रिजिड हो जाता है। क्या हो जाता है, रिजिड हो जाता है। और ये जो आपका पैरेन्काइमा है ये क्या है, इसको हम बोलते हैं मृदुतक। ये प्राइमरी आपका टिश्यू होता है, सबसे पहला, या हम बोल सकते हैं प्रिमिटिव टिश्यू को हम क्या बोलते हैं, जो सबसे पहला टिश्यू आया था तो उसे हम बोलते हैं पैरेन्काइमा। इसको हम क्या बोलते हैं, सिंपल टिश्यू होता है, ये सिंपल परमानेंट टिश्यू होता है भाई, ठीक है। क्या होता है, सिंपल परमानेंट टिश्यू होता है। तो कुछ बच्चे यहाँ पे लगता है सूखा नशा करके आए हैं, सो जाओ मैडम, इनको बोलना का असल नहीं है भाई। पैरेन्काइमा मृदुतक बोलते हैं जिसे हम क्या बोलते हैं, मृदुतक बोलते हैं। और कोलेनकाइमा का काम क्या है, जल्दी से बताओ, जिसे हम क्या बोलते हैं, स्लू कोणोतक, जल्दी से बताओ। तो वेरी गुड, जो कोलेनकाइमा होता है इसके अंदर किसका जमाव होता है, कोलेनकाइमा के अंदर पैक्टिन का होता है। क्या होता है, पैक्टिन का होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मछलियों का डैश कक्षीय हृदय होता है, जल्दी से बताओ मछलियों के अंदर कितने चैम्बर होते हैं, फटाफट से बताओ। वेरी गुड, जल्दी से बताओ, जल्दी से। Fishes have dash chambered heart. Option number A है आपका एकल यानी कि सिंगल, ऑप्शन नंबर बी है आपका तीन यानी कि थ्री, ऑप्शन नंबर सी है आपका फोर, ऑप्शन नंबर डी है आपका दो यानी कि दो, ठीक है, टू। तो जल्दी से बताओ, हाँ वेरी गुड, जल्दी से आंसर दो फटाफट से, वेरी गुड। तो ऑप्शन नंबर भाई सी वाले गलत है यहाँ पे, तो option number D is right भाई, डी इज राइट. दो होते हैं, कितने होते हैं आपकी जो फिशेज होती हैं, फिशेज के अंदर आपके दो चैम्बर होते हैं, कितने होते हैं, टू चैम्बर हार्ट होता है आपका फिश का, two chamber, two chamber heart होता है। अच्छा थ्री चैम्बर किसमें होते हैं, थ्री, तीन चैम्बर किसके अंदर होते हैं आपके, आपके फ्रॉग के अंदर, फ्रॉग, फ्रॉग के अंदर क्या होते हैं, थ्री चैम्बर होते हैं। फ्रॉग यानी, यानी कि आपके जो एम्फीबियंस है, एम्फीबियंस के कितने होते हैं, थ्री चैम्बर होते हैं। और जो मैमल्स होते हैं, मैमल्स के कितने होते हैं, हम ह्यूमन क्या है, मैमल्स हैं, तो मैमल्स के कितने होंगे आपके, चार चैम्बर होंगे, कितने होंगे मैमल्स के, कितने होंगे, चार चैम्बर होंगे। मैमल्स के कितने होते हैं, चार चैम्बर होते हैं, ठीक है। हाँ, फ्रॉग के थ्री चैम्बर होते हैं। और आपके जो एम्फीबियंस होते हैं, एम्फीबियंस के भी कितने होते हैं, थ्री होते हैं, सिवाय आपके जो क्रोकोडाइल होता है, एक क्रोकोडाइल, क्रोकोडाइल को छोड़ के क्या होता है, बाकी सबके आपके थ्री चैम्बर होते हैं। क्रोकोडाइल के कितने होते हैं आपके, फोर होते हैं, ठीक है।
और फिशेज में भी जो आपकी वेल मछली होती है, ब्लू वेल या वेल मछली होती है, उसके कितने चैम्बर होते हैं? चार चैम्बर होते हैं। कितने होते हैं? चार चैम्बर होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा ये देख लो, फिश में कितने होते हैं? मैंने अभी आपको बताया दो होते हैं, ठीक है। और एम्फीबियंस में कितने होते हैं? तीन चैम्बर होते हैं। और मैमल्स में चार चैम्बर होते हैं। बर्ड में भी आपके चार चैम्बर होते हैं। जो पक्षी होते हैं, पक्षी, पक्षियों में भी आपके कितने होते हैं? बर्ड्स में चार चैम्बर होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्नलिखित में से क्या मछलियों की विशेषता नहीं है? इनमें से क्वेश्चन पूछा गया है कि कौन सी विशेषता नहीं है। Which of the following is not a characteristic of Pisces. Pisces क्या होती है? आपकी मछली होती है, उसका साइंटिफिक आपका टर्म है पाइसिस कहते हैं उन्हें, ठीक है। जितनी भी मछलियां हैं वो सारी किसके ग्रुप में आ जाती है? पाइसिस की ग्रुप में आ जाती हैं फिशेस। तो इसका क्या करेक्टर नहीं है? तो ऑप्शन नंबर ए है आपका हड्डियों के बहाए कंकाल। हड्डियों में जो बाह्य कंकाल होता है, एक्सोस्केलेटन ऑफ स्केल्स। बाह्य कंकाल में क्या होती है? हड्डियां नहीं है, ये स्केल्स होती हैं, मतलब जो आपकी ऐसे बनावट होती है स्केल्स वाली, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी है आपका गलफड़ों के माध्यम से श्वास लेना, यानी कि ब्रीदिंग थ्रू गिल्स, सही है भाई। ऑप्शन नंबर सी है आपकी हड्डी उपास्थि के अतः कंकाल, यानी कि एंडोस्केलेटन ऑफ बोन कार्टिलेज, अंदर से उसके क्या होती है? या तो बोन होती है या तो कार्टिलेज होती है प्रेजेंट, सही बात है। ऑप्शन नंबर डी है आभासी देह गुहा की उपस्थिति, तो प्रेजेंस ऑफ स्यूडोसियोलम, तो भाई ये आपका गलत है। तो ऑप्शन नंबर डी वाले सही हैं, डी वाले सही हैं, बिल्कुल सही है। तो ये जो स्यूडोसियोलम होता है ये क्या होता है? स्यूडोसियोलम क्या होता है? जिसके अंदर क्या होती है आपकी आभासी, आभासिक देह गुहा होती है, यानी कि होलो स्ट्रक्चर होता है इसके अंदर, एक क्या होता है होलो स्ट्रक्चर होती है, कैविटी सी होती है, लेकिन आपकी जो फिश है उसमें कोई भी ऐसी कैविटी नहीं होती जिसके अंदर जो बीज के अंदर कोई ऐसी कैविटी नहीं होती। तो ऑप्शन नंबर डी वाले सही हैं। जैसे कि आप ये देख लो, ठीक है, ये मछली है, मछली के अंदर ये स्केल्स है, ठीक है, इसके अंदर हड्डी भी होती है, कार्टिलेज भी होती है, अंग भी होते हैं इसके। और ये है स्यूडोसियोलम। स्यूडोसियोलम एक ऐसा ऑर्गेनिज्म, एक ऐसा जानवर जिसके मतलब आपका ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर फॉल्स कैविटी होती है। कैसी होती है? फॉल्स कैविटी होती है। जैसे कि ये है, ये क्या है आपकी फॉल्स कैविटी है, ठीक है, एक गुफा सी है आपकी, आभासी गुफा है। ये किस में प्रेजेंट होती है आपकी, जल्दी से बताओ, जो सियोलम वाले होते हैं, ठीक है, जैसे आपके अर्थवॉर्म टाइप ऐसे वाले कीड़े मकोड़े। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, डैश पौधे के बीजों में खाद भंडार के रूप में कार्य करता है। जल्दी से बताओ, the dash act as a food store in plant seeds. Plant की जो सीड्स होती हैं, ठीक है, उसके जो बीज होते हैं, पौधों के जो बीज होते हैं, वेरी गुड, उसमें फूड स्टोर कहाँ पर होता है, कहाँ पर होता है, क्या एक्ट करता है, जल्दी से बताओ। वेरी गुड, तो जल्दी से फटाफट से आंसर दो। ऑप्शन नंबर ए है आपका बीजपत्री कोटिलिडोन्स, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी है आपका प्रांकुर यानी कि प्लूम्यूल, ऑप्शन नंबर सी है आपका बीजांड यानी कि ओव्यूल, ऑप्शन नंबर डी है आपका मूलांकुर यानी कि रेडिकल। तो जल्दी से बताओ, बहुत से बच्चों का आंसर गलत आ रहा है यहाँ पे, तो मुझे लगता है काफ़ी बच्चों को नहीं पता है। तो ऑप्शन नंबर फूड स्टोर के रूप में क्या होता है, option number A is right भाई। कोटिलेडोन्स जो होते हैं वो उन्हीं को क्या बोलते हैं, फूड स्टोर होता है वहां पर, ठीक है, कोटिलेडोन्स में होता है। जैसे कि मैं आपको एक डायग्राम दिखा सकती हूँ, लेकिन उससे पहले बना के दिखा देती हूँ, ठीक है। जैसे ये आपकी ये डाइकोट है, ठीक है, मूंगफली का दाना मान लो चाहे इसे, तो ये वाला जो पार्ट है, ठीक है, ये वाला जो पार्ट है ये क्या है, फूड स्टोर है। ये क्या होते हैं, कोटिलेडोन्स होते हैं। ये क्या है, कोटिलेडोन्स है। इसमें देखो ये है पार्ट ऑफ सीड, ये एक सीड है, ठीक है, ये सीड की बाहरी कवरिंग, कवरिंग है, सीड की क्या है, बाहरी कवर है, बाहरी परत है, सीड कोट कहते हैं। ये क्या है आपका एम्ब्रायो है, ठीक है। और ये वाला जो पार्ट है, ये हल्का सा कलर जो है, ये वाला पार्ट क्या है, ये है आपका स्टोर्ड फूड। ये क्या है, स्टोर्ड फूड है। इसी को हम क्या बोलते हैं, कोटिलेडोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, कोटिलेडोन बोलते हैं इसे हम, क्या बोलते हैं, कोटिलेडोन बोलते हैं। स्टोर्ड फूड कहाँ पे और कौन से फॉर्म में रहता है, कोटिलेडोन के फॉर्म में रहता है, ठीक है। जैसे कि आप ये देखो, रेडिकल कौन, कौन सा वाला पार्ट है, रेडिकल तो आपका ये जो जड़ है, जड़ वाला पार्ट है, ठीक है, और आपका तो रेडिकल वाले बच्चे गलत है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, स्क्लेरेन्काइमा कोशिकाओं की दीवारें डैश के कारण मोटी हो जाती हैं। जल्दी से बताओ, the walls of sclerenchyma cells are thickened due to dash. तो अभी मैंने आपको बताया था जो स्क्लेरेन्काइमा होता है आपका, क्या होता है आपका स्क्लेरेन्काइमा, किसे बोलते हैं हम, आपका दृढ़ोतक होता है, जो दृढ़ ऊतक बोलते हैं जिसे हम, दृढ़ोतक, ठीक है, दृढ़ ऊतक या दृढ़ ऊतक बोल देते हैं। जो दृढ़ ऊतक होता है उसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है आपका, लिग्निन का जमाव होता है। ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही है यहाँ पे, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी वाले एकदम राइट हैं, ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही है, ठीक है। वैसे है ऑप्शन क्या क्या है आपकी, hemi, hemi cellulose, lignin, cellulose, pectin. अच्छा ये पैक्टिन कहाँ पे पाया जाता है, पैक्टिन कौन से वाले टिश्यू में होता है, जल्दी से बताओ। जो पैक्टिन है वो कौन से टिश्यू में पाया जाता है आपका, वेरी गुड। जो पैक्टिन होता है बच्चे वो आपका कोलेनकाइमा में पाया जाता है। किस में पाया जाता है, पैक्टिन वाला जो है वो आपकी कोलेनकाइमा में होता है, किसमें होता है? कोलेनकाइमा में होता है। कोलेनकाइमा की जो दीवार होती है उसके अंदर कौन सा आपका प्रोटीन होता है? पेक्टिन होता है, ठीक है। जो पेक्टिन है वो क्या करवाता है? वो लचीलापन देता है और हार्ड भी बनाता है, ठीक है। जो कोलेनकाइमा है वो पौधे को लचीलापन भी देता है और हार्ड भी बनाता है। तो ऑप्शन नंबर वैसे बी वाला एकदम सही है। जो स्क्लेरेनकाइमा है, स्क्लेरेनकाइमा के अंदर क्या होते हैं आपके? लिग्निन होते हैं। जो लिग्निन होता है बच्चे, लिग्निन जो होता है वो प्रोटीन, वो क्या करता है आपके पौधे के जो बाहरी आवरण होता है उसको मोटा करता है, हार्ड करता है, या हम बोल सकते हैं जो लिग्निन है वो पौधे पौधे का जो चौड़ाई जो होती है, चौड़ाई में उसकी जो जो उसकी हार्डपन होता है, जो बाहर से ऐसे आपने देखा होगा पेड़, तो उसके बाहर कैसे होता है, ब्राउन ब्राउन सा कवर होता है, तो वो वाला जो पार्ट होता है वो किससे बना होता है? आपका लिग्निन से होता है। वो बहुत ही हार्ड होता है, कठोर बनाता है किसको? आपके पौधे को। क्या बनाता है? कठोर बनाता है पौधे को, तो लिग्निन होता है, ठीक है। ये देख लो, ये है आपका लिग्निन वाला पार्ट। ये क्या करता है? कठोर बनाता है पौधे को, ठीक है, और बहुत ही हार्ड बनाता है, स्टिफ बनाता है ताकि वो मूव ना हो। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, डैश ने जीवित चीजों में विशेषताओं की विषांगति के सिद्धांतों में योगदान दिया। जल्दी से बताओ, dash contributed to the theories of inheritance of traits in living things. जल्दी से बताओ, ऑप्शन नंबर ए है आपका Gregor Mendel, option number B है आपका J B S Haldane, option number C है आपका Charles Darwin, option number D है आपका स्टैनली मिलर। तो कौन सा क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ। आ, क्या समझा दें भाई? तो वेरी गुड, डैश जीवित चीजों में विशेषताओं की विषांगता यानी कि थ्योरीज ऑफ इनहेरिटेंस ट्रेट किसने दी थी जल्दी से बताओ। वेरी गुड, मेंडल ने दी थी, ग्रेगर मेंडल ने दी थी। कब दी थी? 1866 में दी थी इन्होंने। 1866 में इन्होंने कौन सी थ्योरी लिखी? थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस लिखी। इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो मटर के दाने हैं, ठीक है, मटर के दानों में क्या पाया कि इन्होंने क्या किया, उसमें क्रॉस करवाए उसको, ठीक है, आपके जो मटर के दाने हैं उसमें इन्होंने जीन आपके थ्योरीज देखी इनहेरिटेंस की, कि जो आ, आपकी जो हेरिडिटी है वो कैसी चलती आ रही है। मैं आपको एक आ, ये देखो, ये है आपके मटर के दाने। तो जो ग्रेगर मेंडल है उन्होंने एक अच्छा वाला, एक साबुत वाला मटर लिया और एक बेकार वाला जिसमें रिंकल होते हैं, रिंकल वाला, इनको दोनों को क्रॉस करवाया। तो इन्होंने देखा, क्या देखा, जो अच्छे वाला है उससे अच्छे वाले, अच्छे वाले मटर पैदा हो रहे हैं और जो बेकार वाला है उससे बेकार वाले हो रहे हैं, ठीक है, आपके गंदे वाले हो रहे हैं, रिंकल वाले हो रहे हैं। तो ये चीज़ क्या है आपकी जेनेटिक है। इसी तरीके से इन्होंने पता लगाया कि भाई जैसे हम ह्यूमन है, हम ह्यूमन में भी क्या है, आ, कैसे आ रही है, पीढ़ी दर पीढ़ी आपकी इनहेरिटेंस चलती आ रही है। जिस तरीके से आपकी जो आंखों का कलर है आपके मम्मी पापा पे है, ठीक है, इसी तरीके से आपके जो बालों का कलर है वो किस पे है, आपके मम्मी पापा पे है, ठीक है। ये सारी चीज़ें किस में आ जाती है, इनहेरिटेंस में आ जाती है। सबसे पहले ग्रेगर जी ने किस में किया था आपका, हाँ जो चीज़ डोमिनेंट है वो चीज़ आपके अंदर दिखेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश एनिलीडा वर्ग से संबंधित नहीं है, जल्दी से बताओ। Dash does not belong to class Annelida. Annelida class के अंदर कौन कौन से आ जाते हैं, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ। तो ऑप्शन नंबर ए है आपका नेरिस, ऑप्शन नंबर बी है आपका केंचुआ यानी कि अर्थवॉर्म, ऑप्शन नंबर सी है आपका जोक यानी कि लीच, ऑप्शन नंबर डी है आपका एस्कैरिस। तो इनमें से कौन सा वाला जो है बच्चे वो आपका बिलोंग नहीं करता एनिलीडा क्लास से, एनिलीडा क्लास से बिलोंग नहीं करता। तो बहुत सारे बच्चों के आंसर गलत भी आ रहे हैं यहाँ पे, बहुत से बच्चों के आंसर सही भी आ रहे हैं। तो ऑप्शन नंबर डी वाले एकदम सही है भाई, बहुत बेहतरीन। एस्कैरिस, एस्कैरिस जो है वो बिलोंग नहीं करता है एनिलीडा से। तो एस्कैरिस जो है भाई कहाँ से बिलोंग करता है मुझे ये बता दो, जल्दी से बता दो, एस्कैरिस किससे बिलोंग करता है आपका? तो आपका किससे बिलोंग करता है, न्यूमोटाइड से करता है, नीमो निमेटोड से करता है, ठीक है। जो एस्केरिस होता है वो क्या करता है, निमेटोड से करता है। बाकी आपका नेरिस, अर्थवॉर्म और ये लीच, ये सारे के सारे किसके हैं, ये सारे एनिलीडा हैं। क्या है, एनिलीडा ग्रुप के हैं, ठीक है, क्लास एनिलीडा क्लास के हैं। एनिलीडा में ये आ गया आपके नेरिस आ गई, अर्थवॉर्म आ गया, लीच आ गई, ठीक है। और निमेटोडा आपकी जो एस्केरिस है वो किससे है, फाइलम निमेटोडा से है, और नेरिस वाला जो है आपका ये फाइलम एनिलीडा से है, ठीक है। अच्छा, जो टेप वॉर्म होते हैं, जो फ्लैट वॉर्म होते हैं, ये किससे होते हैं, प्लेटी हेलमेंथिस से होते हैं। किससे होते हैं, प्लेटी हेलमेंथिस से होते हैं। एस्केरिस क्या होता है, जो आपके पेट के अंदर जो कीड़े होते हैं ना, छोटे छोटे से निकलते हैं भाई कईयों के, जैसे कि कोई बीमार पड़ जाता है तो निमेटोडा ग्रुप के होते हैं, जो आपके पेट के अंदर, जो ह्यूमन के पेट में कीड़े हो जाते हैं, ठीक है, वो उन्हें को कहते हैं एस्केरिस वाले जो निमेटोडा होते हैं, ठीक है। तो जो पेट में कीड़े होते हैं पैरासाइट्स, हाँ वैसे ही होते हैं, निमेटोडा कहते हैं उन्हें, जो कि आपको बीमार कर देते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टेन है आपका, हम डैश के रूप में पेशाब करने की इच्छा को नियंत्रित कर सकते हैं, जल्दी से बताओ। We can control urge to urinate as, option number A है आपका पेशीय मूत्राशय तंत्रिका नियंत्रण में है, यानी कि muscular bladder is under nervous control. Option number B है आपका मूत्राशय आसानी से नहीं भरता है, bladder does not fill up easily. Option number C है आपका स्फिंक्टर पेशी मूत्राशय और मूत्र मार्ग के बीच मौजूद होती है, यानी कि sphincter muscle is present between bladder and urethra. या ऑप्शन नंबर डी है आपका मूत्राशय कम पानी से भर जाता है, यानी कि bladder is filled with less water. तो क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ, फटाफट से आंसर दो, फटाफट से। Option number, option number A वाले सही है यहाँ पे। तो आपका जो पेशीय मूत्राशय तंत्रिका है वो नियंत्रण होती है, तंत्रिका मतलब तंत्रिका सिस्टम द्वारा जो है नियंत्रित की जाती है। जो हमारा नर्वस सिस्टम है वो कंट्रोल कर सकता है, हम जो है कंट्रोल कर सकते हैं अपने माइंड से कि हम रोक सकते हैं टॉयलेट, ठीक है। तो जो यूरिनेशन की अर्ज होती है वो हम ऐसे, ऐसा तो है नहीं कि एकदम से निकल जाएगा, तो रोक सकते हैं हम अपने दिमाग से उसे। मस्कुलर ब्लैडर जो है वो नर्वस कंट्रोल के अंडर ही आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो क्वेश्चन नंबर इलेवन है आपका, बायफोकल लेंस का उपयोग से, उपयोग डैश से पीड़ित लोगों द्वारा किया जाता है। जो बायफोकल लेंस होते हैं, ठीक है, बायफोकल लेंस जो होते हैं वो कौन से वाले लोग लगाते हैं जिनको किसकी बीमारी होती है, जल्दी से बताओ। ऑप्शन नंबर ए है आपका दीर्घ, दीर्घ दृष्टि लेकिन निकट दृष्टि नहीं, यानी कि हाइपरमेट्रोपिया बट not myopia. आपकी निकट दृष्टि या दीर्घ दृष्टि यानी कि मायोपिया और हाइपरमेट्रोपिया, निकट दृष्टि लेकिन दीर्घ दृष्टि नहीं, मायोपिया बट नॉट हाइपरमेट्रोपिया, निकट दृष्टि और दीर्घ दृष्टि यानी कि मायोपिया एंड हाइपरमेट्रोपिया। तो वेरी गुड, बहुत सारे बच्चों का आंसर आ गया भाई, इनके लिए क्लैपिंग। तो ऑप्शन नंबर डी वाले बिल्कुल सही है, मायोपिया एंड हाइपरमेट्रोपिया। मायोपिया क्या होती है आपकी, कौन सी वाली बीमारी होती है? जैसे मुझे मायोपिया है, मुझे दूर का साफ नहीं दिखता लेकिन पास का साफ दिखता है, ठीक है। हाइपरमेट्रोपिया में क्या होता है, आपको पास का साफ नहीं दिखता लेकिन दूर का साफ दिखता है, ठीक है। क्या होता है, पास का साफ नहीं दिखता हाइपरमेट्रोपिया में, दूर का साफ दिखता है। तो बाईफोकल लेंस कौन से होते हैं, जिसके अंदर दोनों ही लेंस होते हैं, ठीक है। अच्छा मेरे को ये बताओ, मायोपिया में कौन से वाला लेंस लगता है और आपका हाइपरमेट्रोपिया में कौन से वाला लेंस लगता है, जल्दी से बताओ। तो हाइपरमेट्रोपिया जो होता है पास वाला होता है और मायोपिया वाला क्या होता है, दूर वाला होता है। तो आपका जो पास वाला लेंस होता है तो वो किसके, उसमें क्या होती है, आप, आपकी डाइवर्जिंग होती है या कन्वर्जिंग होती है, जल्दी से बताओ। आपकी डाइवर्जिंग वाली किसमें होती है, तो आपकी डाइवर्जिंग वाली होती है मायोपिया में और कन्वर्जिंग वाली होती है हाइपरमेट्रोपिया में, ठीक है। लेकिन आपकी बाईफोकल लेंस में क्या होती है, दोनों ही चीजें होती हैं, दूर वाली भी होती है और पास वाली भी होती है। दूर वाली यहाँ से देखेंगे, पास वाली नीचे से देखेंगे इसमें से, ठीक है, चश्मे से।
तो ये देख लो। हाँ ये बात, एक बात और, नॉर्मल आई में जो हमारी इमेज फॉर्म होती है वो रेटिना पर होती है। जिनको नॉर्मल दिखता है वो किस, कहाँ पे दिखता है उनको? एकदम नॉर्मल दिखता है, ठीक है। और जिनको मायोपिक होती है, जिनको जो आपकी पास वाली तो ठीक है लेकिन दूर वाली खराब है, उनका किस पे बनता है आपका, आपकी जो इमेज बनती है वो रेटिना से आगे बनती है, रेटिना के आगे फॉर्म होती है। और जिनको पास का नहीं दिखता उनकी कहाँ पर होती है, पीछे बनती है। कहाँ पे बनती है उनकी इमेज? एकदम आपकी रेटिना के पीछे बनती है। कहाँ बनती है? रेटिना के पीछे बनती है, ठीक है। तो ये इस तरीके का होता है आपका बायफोकल लेंस। ये दूर देखने के लिए होता है, ये वाला पास देखने के लिए होता है, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन इस समूह के संबंधित नहीं है? Which of the below does not belong to this group? जल्दी से बताओ इनमें से कौन सा जो है इस ग्रुप में बिलोंग ही नहीं करता, जल्दी से बताएं फटाफट से। वेरी गुड वेरी गुड, तो क्या होगा जल्दी से बताएं। तो ऑप्शन नंबर ए है आपका ब्रोकली, ऑप्शन नंबर बी है आपका गाजर, ऑप्शन नंबर सी है आपका तुरई यानी कि आपकी ridge gourd, option number D है आपका करेला यानी कि बिटर गॉर्ड। तो कौन सा होता है जल्दी से बताओ। वेरी गुड, हाँ स्पेलिंग गलत है तो क्या हो गया, कोई बात नहीं। तो जल्दी से बताओ निम्न में से कौन सी समूह संबंधित नहीं है, इनमें से कौन सा जो है वो इस इन सारे समूह में से संबंधित नहीं है, जल्दी से बताओ। ब्रोकली वाले तो भाई बिल्कुल गलत हो गए हैं, तो आपके ऑप्शन नंबर बी वाले सही हैं, बी वाले सही हैं। गाजर, गाजर कैसी है आपकी, जो कि आपके ग्राउंड के अंदर होती है, ठीक है, जो आपके ग्राउंड यानी कि आपकी जो अर्थ है, अर्थ के नीचे होती है ये सारी की सारी, ठीक है। ये कहाँ होती है? कैरेट क्या होती है, नीचे होती है। और आपकी जो तोरी होती है, करेला होता है, ये कहाँ होता है आपके, और ये जो ब्रोकली होती है ये कहाँ होती है, आपकी जो जमीन की सतह है उससे ऊपर होती है, ठीक है, जो जमीन की सतह है उससे ऊपर उगती है ये सारी। जो कैरेट होती है लेकिन ये कहाँ होती है, जमीन के नीचे उगती है। कैसी होती है, जमीन के नीचे उगती है। और तो option number B is right answer. ये देख लो भाई, इनकी शक्लें देख लो आप, ये आपका घिया, तोरी, ये सारी चीज़ें कहाँ उगती है आपकी, पेड़ पे, ठीक है। और आपकी जो गाजर है वो कहाँ उगती है, धरती के नीचे उगती है। कहाँ उगती है, धरती के नीचे उगती है, ऊपर तो उगती नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, माता पिता से संतान तक शारीरिक, मानसिक या मानसिक लक्षणों का संचरण डैश कहलाता है, जल्दी से बताओ। The transmission of traits physical और mental from parents to offspring is called. तो क्या बोलते हैं इस तरीके की आ, मतलब ट्रांसमिशन को क्या बोलते हैं? ऑप्शन नंबर ए है आपका संतति यानी कि प्रोजेनी, ऑप्शन नंबर बी है आपका अनुवंशिकता यानी कि हेरिडिटी, ऑप्शन नंबर सी है आपका विकास यानी कि एवोल्यूशन, या ऑप्शन नंबर डी है आपका परिवर्तन यानी कि वेरिएशन। तो क्या आंसर होगा? वेरी गुड, बहुत से बच्चों का आंसर आ गया है, बहुत ही बेहतरीन। तो ऑप्शन नंबर बी वाले बिल्कुल सही है भाई, हेरिडिटी। हेरिडिटी क्या होती है? आनुवांशिकता, जो जो कि आपकी पीढ़ी दर पीढ़ी चली जाती है, ठीक है, आपके पेरेंट्स से आप में आती है, वो एक क्या है, जेनेटिक है, आपकी हेरिडिटी चली आ रही है, ठीक है। जिस तरीके से आपके बालों का कलर है, ठीक है, या आंखों का कलर है, या हम बोल सकते हैं कईयों के जो दांत है वो सेम, जैसे आगे के दांत कईयों के ऐसे होते हैं तो वो पेरेंट्स के वैसे हैं, तो कईयों के बाहर निकले हुए होते हैं तो उनके बच्चों के भी वैसे दांत होते हैं। इसी तरीके से क्या है, ये आपकी हेरिडिटरी है, ठीक है। या ऐसा भी होता है ना कि पेरेंट्स लंबे हैं तो बच्चे भी लंबे होंगे, छोटे हैं तो छोटे होंगे, तो ये हेरिडिटी होती है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, कौन सा ऊतक पौधों के प्रकाश संश्लेषक भागों से दूर सामग्री की परिवहन में मदद करता है? जल्दी से बताओ, सही है हाँ। Which tissue helps in the transportation of the material away from the photosynthetic parts of the plants? तो आपका जो फोटोसिंथेसिस होता है वो किसमें होता है? आपका प्लांट्स में होता है, पत्तों में होता है। तो पत्ते क्या बनाते हैं भाई? भोजन बनाते हैं। पत्तों में क्या बनता है फोटोसिंथेसिस के द्वारा? उसमें क्या बनता है? भोजन बनता है, खाना बनता है। तो खाना कहाँ पे जाता है, कौन सा आपका टिश्यू लेकर के जाता है? ऑप्शन नंबर ए है आपका जाइलम की वेसल्स, ऑप्शन नंबर बी है आपका मेरिस्टेमेटिक ऊतक यानी कि टिश्यू, ऑप्शन नंबर सी है आपका फिलोएम, ऑप्शन नंबर डी है आपका भरण ऊतक यानी कि ग्राउंड टिश्यू। तो आपका very good option number C वाले बिल्कुल सही है। तो फिलोएम का काम क्या है? आपके पौधे में से, आपकी पत्तियों में से खाने को कहाँ लेकर जाना, दूसरे बॉडी पार्ट्स तक लेकर के जाना, ठीक है। कहाँ पे लेकर कर जाना? आपके दूसरे बॉडी पार्ट्स तक लेकर के जाना। और जाइलम का काम क्या है भाई? जाइलम का काम क्या है? तो जाइलम क्या लेकर जाता है? पानी लेकर जाता है, वाटर लेकर जाता है, आपके कुछ मिनरल्स लेकर जाता है जो घुले हुए होते हैं आपके दूसरे पार्ट्स में, रूट से लेकर के जाता है आपके दूसरे पार्ट्स में, ठीक है। और फिलोएम क्या करता है? आपके पत्तों से नीचे ऊपर हर जगह क्या करता है? खाने को पहुंचाता है, भोजन को पहुंचाता है। और आपका मेरिस्टेमेटिक टिश्यू क्या होते हैं? मेरिस्टेमेटिक टिश्यू वो होते हैं जो आपके पौधे को आपकी उसकी क्या करते हैं, वृद्धि कराते हैं, उसको बड़ा कराते हैं और पेड़ को मोटा मोटा कराते हैं, यानी कि आपका उसका साइज बढ़ाते हैं। तो मेरिस्टेमेटिक टिश्यू का काम क्या है? उनका साइज बढ़ाना, उनको कहीं से भी उनका साइज बढ़ाना, ठीक है, उनको बड़ा करना, वृद्धि करवाना।
जो ग्राउंड टिश्यू होते हैं जैसे अपाइकल टिश्यू हो गया आपका, ये है आपका फिलोएम टिश्यू, ठीक है। इसके अंदर सीव्स होते हैं, ठीक है, क्या होते हैं, सीव, सीव टिश्यू होता है इसमें। नेक्स्ट क्वेश्चन, पौधे के बीज में भविष्य का पौधा डैश के रूप में होता है, जल्दी से बताओ। The seed of a plant contains the future plant in the form of an dash. Option number A है आपका भ्रूण यानी कि एम्ब्रायो, ऑप्शन नंबर बी है आपका बीजांड यानी कि ओव्यूल, ऑप्शन नंबर सी है आपका वतिक्राग्र यानी कि स्टिग्मा, ऑप्शन नंबर डी है आपका अंडाशय यानी कि ओवरी। तो किस फॉर्म में होता है जल्दी से बताओ। वेरी गुड, तो किस फॉर्म में होता है आपका जो सीड है, जो आपका बीज है, पौधे का जो बीज होता है, भविष्य पौधा जो होता है वो किस फॉर्म में होता है, तो वो एम्ब्रायो की फॉर्म में होता है भाई। किस फॉर्म में होता है, एम्ब्रायो यानी कि भ्रूण की फॉर्म में होता है। ऑप्शन ए वाले बिल्कुल सही है और बी वाले बिल्कुल गलत है भाई, यहाँ पे बच्चों के आंसर गलत होते हैं। तो option number A is right answer, मुझे पता था ये किसी का ठीक नहीं होगा, तो option number A is right भाई, एम्ब्रायो। एम्ब्रायो क्या होता है, एम्ब्रायो से ही क्या निकलता है आपका नया पौधा निकलता है। एम्ब्रायो से ही आपका जो नया पौधा होता है, भविष्य वाला जो पौधा होता है वो एम्ब्रायो से ही, एम्ब्रायो ही कहलाता है, ठीक है। ये देख लो, ये एक, अ, आपका बीज है, इसमें क्या है, ये चीज क्या है, एम्ब्रायो है, ठीक है। ये आपका आगे आ आगे क्या करता है, आपका एम्ब्रायो दूसरा पौधा बनाता है, ठीक है, नया पौधा, भविष्य का पौधा बनाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक ने अपनी पुस्तक ओरिजिन ऑफ स्पीसीज यानी कि में जैविक विकास के एक तंत्र का सुझाव दिया? Which of the following scientist suggested a mechanism of evolution in his book Origin of Species? तो ऑप्शन नंबर ए है आपका कार्ल वूस, यानी कि ऑप्शन नंबर बी है आपका Ernst Haeckel, option number C है आपका Robert Whittaker, option number D है आपका चार्ल्स डार्विन। तो क्या आंसर होगा जल्दी से बताओ। वेरी गुड, वेरी गुड, तो बहुत से बच्चों का आंसर आ रहा है। ऑप्शन नंबर डी वाले बिल्कुल सही है, चार्ल्स डार्विन। चार्ल्स डार्विन ने एवोल्यूशन की थ्योरी निकाली थी भाई, वेरी गुड। तो चार्ल्स डार्विन वाले बिल्कुल ठीक है, इन्होंने ही एक बुक लिखी थी आपकी ओरिजिन ऑफ स्पीशीज। तो इन्होंने प्लांट्स और एनिमल्स में दोनों में ही क्या करा, इन्होंने एवोल्यूशन के बारे में समझाया, इन्होंने क्या करा, इन्होंने लिखा, ठीक है। चार्ल्स डेन, आपके चार्ल्स डार्विन ने ही क्या करा, प्लांट्स में भी और एनिमल्स में भी इन्होंने क्या करा, एवोल्यूशन की थ्योरी को देखा, ठीक है, इसके बारे में बताया। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, सेवनटीन क्वेश्चन, घेंगा रोग डैश की कमी के कारण होता है, ये तो सभी को पता होगा। Goitre is caused due to the deficiency of dash. Option number A है आपका आयोडीन, ऑप्शन नंबर बी है आपका लोहा यानी कि आयरन, ऑप्शन नंबर सी है आपका सोडियम और ऑप्शन नंबर डी है आपका कैल्शियम। तो क्या होगा जल्दी से बताओ। तो घेंगा क्या होता है, जिसके अंदर जो आपका गला है, गोइटर बोलते हैं जिसे हम, आपका जो गला है वो बड़ा सा हो जाता है, ऐसे बाहर की तरफ निकलता है, वो किसकी कमी से होता है? वेरी गुड, वो आयोडीन की कमी से होता है। आयोडीन की कमी से, नमक की कमी से क्या हो जाता है, आयोडीन की कमी से घेंगा रोग होता है, ठीक है। घेंगा रोग कैसा होता है, जिसमें जो ग्रंथि है आपकी थायराइड ग्रंथि, वो सूज जाती है, इतनी मोटी हो जाती है, ठीक है, बाहर की तरफ निकलने लगती है। ये देखो, ये है आपका घेंगा रोग, ठीक है। ये आपकी जो थायराइड ग्रंथि है वो ऐसे बाहर की तरफ दिखने लगती है, बहुत ही ज़्यादा प्रोमिनेंट होती है, एकदम दिखने लगती है, इतनी सूज जाती है वो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डैश एक प्रकार के संयोजी ऊतक की उपस्थिति के कारण हमारे कानों में कानों, कानों को मोड़ा जा सकता है, जल्दी से बताओ। Due to the presence of dash a type of connective tissue in our ears, the ears can be folded. तो हमारा जो ये कान है ये मुड़ कैसे जाता है भाई, तो क्या होता है इसके अंदर? तो ऑप्शन नंबर ए है बोन्स होती है, अस्थि होती है। ऑप्शन नंबर बी है उपास्थि होती है यानी कि कार्टिलेज होती है। ऑप्शन नंबर सी है टेंडन यानी कि कंडारा। ऑप्शन नंबर डी है आपका लिगामेंट्स, तो स्नायु बंधन। क्या होता है जल्दी से बताओ। वेरी गुड, तो ऑप्शन नंबर बी वाला बिल्कुल सही है भाई, तालियां इनके लिए सबके लिए। कार्टिलेज, तो क्या होता है आपके जो कान होते हैं इसमें क्या होती है, कार्टिलेज होती है, जिसकी वजह से क्या होता है ये फोल्ड हो जाता है। जो आपकी कार्टिलेज होती है उसके अंदर जो सेल्स होते हैं वो कैसे होते हैं, व्यापक रूप से आपके, ठीक है।
कुछ नहीं, मैं थोड़ा कोई काम करना पड़ा हुआ पड़ा हुआ।
तो नेक्स्ट क्वेश्चन, हाँ क्वेश्चन नंबर 19, निम्नलिखित में से कौन सा जाइलम का हिस्सा नहीं है? Which of the following is not a part of xylem? तो जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, फटाफट से बताओ। तो इनमें से कौन सा जो है आपका पार्ट नहीं है जाइलम का, जल्दी से बताएं। ऑप्शन नंबर ए है आपका xylem fibres, option number B है आपका चलनी ट्यूब यानी कि sieve tubes, option number C है आपका वाहिकाएं वेसल्स, ऑप्शन नंबर डी है आपका ट्रैकियाइड्स। तो वेरी गुड, जल्दी से बताओ। तो आपका ऑप्शन नंबर बी वाले एकदम सही है भाई, बी वाले एकदम सही है, और डी वाले तो गलत है, सरासर गलत है। ऑप्शन नंबर बी वाले सही है, सीव ट्यूब्स। अच्छा ये सीव ट्यूब्स कहाँ पर पाई जाती है, जल्दी से बताओ। ये जो सीव ट्यूब्स हैं ये कहाँ पर पाई जाती हैं आपकी? ये फिलोइम के अंदर होती है बच्चे, किस में होती है ये? फिलोइम के अंदर होती है, ये होती है फिलोइम में, ठीक है, जो फ्लोएम टिश्यू होता है उसके अंदर आपका क्या होता है, आपका सीव ट्यूब्स होती है। और आपका जाइलम के अंदर चार चीजें होती है, एक तो होता है जाइलम फाइबर, जाइल आपकी वेसल्स होती है, ट्रैकियाइड्स होती हैं, और आपके जाइलम, ठीक है, पैरेन्काइमा भी होता है, हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है, ये देखो, देख लो, जाइलम वेसल्स होती है, जाइलम फाइबर होते हैं, ट्रैकियाइड्स होते हैं, जाइलम पैरेन्काइमा होता है। ओके, अब ये आपका आखिरी क्वेश्चन है, ठीक है, इसके बाद आपका फिर से ऑप्शन नंबर क्वेश्चन है आपका डैश समरूप अंग है, ठीक है, कौन सा आपका समरूप अंग है, डैश आर एनालोगस ऑर्गन्स। तो ऑप्शन नंबर एक है आपका एक झींगा मछली की पूंछ और एक वेल का फ्लूक। ऑप्शन नंबर ए है आपका tail fin of a lobster and a flukes of whale. Option number B है आपका एक मानव हाथ और एक बैल का पैर, a human arm and a bull's leg, चमगादड़ का पंख और वेल का पंख, जल्दी से बताओ, a bat's wing and a whale's fins. Option number D है आपका एक कुत्ते का पैर और एक डॉल्फिन का मन, अ, मीन पक्ष, यानी कि, अ, the leg of dog and flippers of the dolphin. तो क्या आंसर होगा जल्दी से बताएँ,
कुछ नहीं, वो थोड़ा काम चल रहा है ना।
तो जल्दी से बताओ क्या आंसर होगा। तो वेरी गुड भाई, ए वाले सही, सही है, बहुत से बच्चों का आंसर यहाँ पे गलत है और बहुत से बच्चों का सही भी है। ऑप्शन नंबर ए वाले सही है भाई, tail fin of lobster and flukes of whales. तो ह्यूमन के जो आर्म है और आपकी जो बुल, अ, बुल की जो लेग है वो क्या है, एक तरह के आपके होमोलोगस, अ, ऑर्गन होते हैं, वो एनालोगस नहीं होते, ठीक है। आपके बैट का विंग भी क्या है आपका होमोलोगस है, एनालोगस नहीं है, ठीक है। बे, अ, और बैट्स विंग, वेल्स फिन, ये सारी चीज़ें आपकी होमोलोगस है, ठीक है। ये जो है आपका tail fin lobster and flukes जो है वेल के, ये इतने काम के नहीं है, ठीक है। ये एनालोगस ऑर्गन होते हैं। ये कैसे ऑर्गन होते हैं आपके, एनालोगस ऑर्गन होते हैं, ठीक है। ये आपका आखिरी क्वेश्चन था, यहाँ पे क्वेश्चन खत्म होते हैं आपके, ठीक है। क्लास अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। जय हिंद सभी को, जय भारत।